नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, क्या अगर मैं Exempted Goods की सप्लाई करता हूं तो eway bill की ज़रूरत पड़ेगी? क्योंकि Exempted Goods के ऊपर कोई GST नहीं लगता, तो क्या मुझे जब मैं अपना गुड्स का मूवमेंट कराता हूं one place to another place, तो क्या मुझे eway bill जनरेट करना होगा? आज हम इस वीडियो के अंदर इसी क्वेश्चन का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ठीक बात है कि जब हम गुड्स का मूवमेंट कराते हैं तो एज पर GST एक्ट आपको eway bill की जरूरत होती है, लेकिन एक डाउट क्रिएट होता है कि क्या एग्जेम्प्टेड के केस में भी एप्लीकेबल है? तो दोस्तों इसका जवाब हाँ है। चाहे आपका गुड्स टैक्सेबल हो या एग्जेम्प्टेड हो, अगर आप गुड्स का मूवमेंट कराते हैं तो आपको eway bill जनरेट करना होगा। परंतु दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताऊंगा कि GST के रूल 138 के अंदर कि कुल एक सौ चौवन आइटम्स उन्होंने डिफाइन किए हुए हैं। खासतौर पे वो आपके खाने पीने के गेहूं, चावल, दाल टाइप के आइटम्स हैं, जिस केस में आपको eway bill की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि वो Exempted Goods हैं और वो, अ, एग्जेम्प्टेड की कैटेगरी में आते हैं और गवर्नमेंट ने उनको eway bill जनरेट करने से भी मना किया हुआ है। तो दोस्तों उन केसेज को छोड़ करके, उन 154 केसेज को छोड़ करके आपको बाकी सभी केस में, चाहे आप Exemptedsupply करते हैं चाहे आप टैक्सेबल सप्लाई करते हैं, आपको eway bill जनरेट करना होगा। दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।